ही में 20 अप्रैल को यूपी बोर्ड का रिज़ल्ट आया और हम देख पा रहे हैं कि काफ़ी बच्चे ऐसे हैं, कई लाख, जो अपने रिज़ल्ट से संतुष्ट है ही नहीं। आप ये कह सकते हैं कि 70 परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो अपने रिज़ल्ट से संतुष्ट है ही नहीं। अब इसका कारण क्या है? चलिए इसी पे आप आज हम लोग चर्चा करते हैं। अब हमारे पास लगभग कि हज़ार आठ सौ, पाँच सौ कॉल ऐसे आए जिसमें बच्चे रो रहे हैं अपनी पीड़ा बता के। अब वो पीड़ा कैसी, जरा आप ये चीज़ आप सुनने का प्रयास कीजिए। कुछ बच्चे अब कल से ही एक बच्चे का हमारे पास फ़ोन कॉल ऐसे ऐसा आ रहा है कि सर हमने कॉपी तो वो टेंथ क्लास का बच्चा है और उसका विपिन श्रीवास्तव नाम है, वो कह रहा है कि सर हम कॉपी बहुत अच्छी लिखे थे, हमें फेल क्यों कर दिया गया, हमें साइंस में सर बारह नंबर मिले हुए हैं, बताइए हम क्या करें। अगर सर हमारी कॉपी अगर चेक करिए तो हमने पूरा लिखा है। अभी इन सभी का हम बच्चों आपको ये भी बताएँगे इसका कैसे निस्तारण किया जाए। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो तीन तीन सब्जेक्ट में फेल हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो एक सब्जेक्ट में फेल हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कह रहे हैं हमने सर कॉपी बहुत अच्छी लिखी लेकिन हमें परसेंटेज नहीं बना। देखिए बच्चों, इसका सबसे बड़ा जो कारण है, आप जब आप अभी अब 2025 के जो बच्चे हैं वो अभी से तैयारी लग जाते हैं। हम भी टीचर हैं, हम भी कोचिंग वोचिंग पढ़ाते हैं, स्कूल में भी पढ़ाते हैं, हम देखते हैं बच्चे पढ़ाई के पर लापरवाही बहुत करते हैं। अभी अगर आपसे हम टेस्ट लें, अगर हम कुछ क्वेश्चन अगर आपको हम दे दें, मान लीजिए दस पाँच क्वेश्चन ऐसे दे दें और ये कॉपी दे दें आपको कि आप इस आप टेस्ट दीजिए, आप इस कॉपी को भरिए, लिखिए इस क्वेश्चन का आंसर, तो ज़्यादातर ये, ये जो आप कॉपी देख पा रहे हैं ना, अगर इस कॉपी को अगर हम सही से बच्चों अगर चेक करेंगे ना, सारे के सारे बच्चे फेल हो जाएँगे, सारे के सारे नंबर मिलेगा लेकिन उतना स्कोर का नंबर नहीं मिलेगा जो बच्चे पास हो जाएँगे। ये है। अब जरा आप आगे सुनिए, अब इसमें क्या होता है, आप एग्ज़ाम दिए, एग्ज़ाम बच्चों जब आप दे रहे हैं तो आप सोचिए कि आपने लिखा क्या है, कि आपने पूरा कंटेंट लिखा है या नहीं। देखिए अगर हमने आपको क्वेश्चन दे दिया, मान लीजिए हमने आपको वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया हमने दे दिया, तो आपने वुर्ट्ज़ फिटिंग अभिक्रिया नहीं लिया लिखा, आपने केवल फिटिंग अभिक्रिया से ही रिलेटेड लिखा, तब बच्चों आपको नंबर कहाँ से मिलेगा। तो बच्चों ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है कि जो भी आप बच्चों लिखें, जो भी आप लिखें, आप कंटेंट पे ध्यान दीजिए। आपका रिजल्ट आया, नंबर अच्छा नहीं बना, परसेंटेज नहीं बना, तो बच्चों आप सोचिए कि आपका रिजल्ट कैसा है, कि आपका कहीं कंटेंट तो नहीं खराब है, आपने जो क्वेश्चन लिखा था उसका आंसर लिखा था उसमें लिखावट तो नहीं खराब है। बच्चों देखिए, जो हम आपको वीडियो प्रोवाइड करते हैं, ये एक हालांकि बोर्ड कॉपियाँ तो हम लोग चेक करते ही हैं, लेकिन ये डेमो दिखाते हैं, कॉपी ऐसे ही चेक की जाती है, बच्चे ऐसी ही गलती करते हैं।
अब बताइए, चौवन लाख हमारे यूपी में बच्चे एग्ज़ाम दिए। सबसे अगर देखा जाए, पूरे भारत का सबसे बिगेस्ट जो बच्चे हैं, सबसे हाईएस्ट जो बच्चे हैं, लायक में अगर देखा जाए, अपने यूपी में ही होते हैं। तो ढेर सारे बच्चे हैं। अगर कम पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो ठीक है, नहीं पढ़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे टेंशन में होंगे। ऐसे ही हमारे पास बच्चे फ़ोन लगा के रो रहे हैं कि सर हम कैसे करें, हमारा नंबर आप बढ़वाइए। देखिए सर, एक बार जो एक बार कॉपी जच गई, आपका रिज़ल्ट आ गया, अब उसमें कुछ नहीं हो सकता। हाँ, अगर आपको कहीं प्रॉब्लम है, समस्या है कि सर हम अपना नंबर कैसे बढ़वाएँ, हमने तो बहुत अच्छा लिखा था, नंबर हमारा कम आया है, तो यूपी बोर्ड आपके लिए एक स्क्रूटनी का फॉर्म अप्लाई करता है। आपको फॉर्म देगा, आपको फिलअप करना होगा, आपकी कॉपी निकलेगी, फिर से आपकी कॉपी चेकिंग होगी, आपने अच्छा लिखा है तो आपको बच्चों अच्छा नंबर मिलेगा, ये है। लेकिन हाँ, जो बच्चे पुराने हैं वो ध्यान देंगे, जो हमने बताया कि आपने गलतियाँ क्या की हो, क्या की होगी, क्या किए होंगे जिसमें आपको नंबर कम मिला। 2025 के बच्चे जो हैं वो ध्यान देंगे, दोबारा ऐसी गलती न होने पाए। आप प्रैक्टिस कीजिए, काफ़ी अच्छे तरीके से लिखिए, साफ सुथरा लिखने का प्रयास कीजिए, ताकि आपका बच्चों नंबर अच्छा बने। फिर जो बच्चे झेले हैं, जो नए बच्चे हैं, उन्हें इस गलतियों का सामना न करना पड़े।